फिलेश यादव भले ही सीम योगी आदितनात पार गोरखपुर में बुलडोसर भेजने के बात कर रहे हैं लेकिन सीम योगी अपने मिशन 10 में जुटे हुए हैं आप जानते हैं उनके नज़र विधान सुभा के उन 10 सीटों पर है जहां पर उपचनाव होने वाले हैं इसकड़ी में सीम योगी आज फूलपुर जाने वाले हैं जहां वो 5,000 से ज़्यादा युवाओं को नौकरी के जॉइनिंग लेटर सौपिर के साथी चात्रों में 10,000 से अधिक स्मार्टफोन और टैबलेट का वितरन किया जाएगा फूलपुर में रोजकार मेले के साथ ही रिड़ मेले का भी आयोचन किया जा रहा है जिसमें मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ रिण के तौर पर 600 करोड का वितरन करेंगे सीम योगी 17 अगस्ट से लगातार किसी ना किसी विधान सुभाग शेतर में जा रही है 17 अगस्ट को सबसे पहले वो अमबेटकर नगर गए थे जहांके कठेरी विधान सुभा सीट पर उपचनाव होने है इसे तरह 18 अगस्ट को अयोध्या जहांके मिलकेपूर में चनाव होना है 22 अगस्ट को मुझवफर नगर जहांके मीरापूर सीट पर उपचनाव है 23 अगस्ट को गाजियाबाद 27 अगस्ट और 3 सितंबर को मैनपूरी का दौरा हुआ अब सीएम दो बार मैनपूरी जा चुके हैं जहांके करहल सीट पर उपचनाव है कल उन्होंने करहल से ही अखिलेश यादफ पर बड़ा निशाना साधा था 2017 के पहले हर नौकरी बिक्ती थी उसकी निलामी होती थी वसूली में चाचा और भतीजा समान के वागीदार होते थी और बाद में जब ज़्यादा वसूली होती थी तो चाचा को ठकेव दिया जाता था भतीजा अकेले ही बैग लेके भाग जाता था यही दृस्या पुरे प्रदेश का हुआ करता था विकास के नाम कर भी यही लूट खसोड भचीवी थी यही लूट पुरे Państu में बचीवी थी पहन और भाईयो इनको मेंपुरी की चिंता नहीं थी इनको इटावा की चिंता नहीं थी इनको स्वयम की चिंता थी और इसलिए जब उनको लगा कि अब उत्तर प्रदेश सुरक्सित नहीं रहा तेन लोगों ने तो अपने ले दुनिया के अलग-अलग देशों में ध्वीप खरीद ले होंगे लेकिन बैन और भाईयों हमें और आपको तो इसी प्रदेश में रहना है चाचा की तो नियती ही है हमेशा धक्का खा करके वहीं पड़े रहना लेकिन बैन और भाईयों अप्तर प्रदेश वास्यों को धक्का खाने की आदत से अपने आपको हारना पड़ेगा सम्मान के साथ राष्टवादी मुशन का सिपाई बढ़ करके आगे बढ़ने की हमें आदर डानी पड़ेगी